Hello friends, welcome to ixamBee. I am Susheel Ragade, ex manager Reserve Bank of India. और आज के इस वीडियो में हम काफ़ी बेसिक इन्फॉर्मेशन देखने वाले हैं। जनरली हम अज्यूम करते हैं कि ये बातें सब लोगों को पता है, लेकिन क्या है, बहुत सारे क्वेश्चन इसके बारे में आते रहते हैं। तो अब यहाँ पर देखेंगे कि RBI Grade B का जो एग्ज़ाम है उसकी जनरल एलिजिबिलिटी क्या है, यानी कि कौन-कौन इसको अप्लाई कर सकता है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, मैक्सिमम एज कितना है, कौन से टाइप के कैंडिडेट्स को एज रिलैक्सेशन मिलता है, कितना एज रिलैक्सेशन मिलता है, नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स कितने हैं। तो ये सारी बातें हम यहाँ पर देखेंगे। अगर आपको पता है तो आप इस वीडियो को स्किप कर सकते हैं या आप डबल स्पीड पे देख के आपका टाइम यहाँ पर सेव कर सकते हैं। एंड यहाँ पर ये जो क्वेश्चन है ना, बहुत बार every year question student raise करते हैं कि इस बार ये चेंज होगा, उस बार वो चेंज होगा, और इसमें काफ़ी सारे स्टूडेंट ना टाइम वेस्ट करते हैं। तो लास्ट ईयर भी इतना डिस्कशन हुआ था कि जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो बढ़ाने वाले हैं, एग्ज़ाम का पैटर्न चेंज होने वाला है, ये होने वाला है, वो। देखो ये रूमर्स ना एवरी ईयर आते हैं। मैं 2000 कम से कम 11-12 से देख रहा हूँ, एवरी ईयर होता है। और एक तो रूमर आता है कि अब इसके बाद RBI रिक्रूट नहीं करेगा, और बहुत लोग उसके इसके अंडर आ जाते हैं, फिर वो टाइम पास करते हैं और फिर अचानक से नोटिफिकेशन आता है तो फिर वो बोलते हैं कि सर मैंने आपका सुनना चाहिए था, मैंने पढ़ाई करना चाहिए था, मैंने काफ़ी टाइम वेस्ट किया। तो आप में से भी अगर कोई ऐसे है कि जिन्होंने लास्ट ईयर स्पेसिफिकली काफ़ी मतलब नोटिफिकेशन आने तक ये रूमर्स आ रहे थे कि बहुत बड़ा चेंज होने वाला है पैटर्न में, उसके बाद एलिजिबिलिटी डिफिकल्ट होने वाली है, तो एक समझ लीजिए ना, ये जनरलिस्ट एग्ज़ाम है। ये क्या है? जनरलिस्ट एग्ज़ाम है। RBI में स्पेशलिस्ट एग्ज़ाम ऑलरेडी एग्जिस्ट करती है, जहाँ पर पोस्ट ग्रेजुएशन चाहिए इकोनॉमिक्स में, जहाँ पर पोस्ट ग्रेजुएशन चाहिए स्टैटिस्टिक्स में, उसका जो जॉब है आपको पता है DEPR कहते हैं उसको, ठीक है, या DSIM, department of statistics and information management and department of economic and policy research. तो ऑलरेडी यहाँ पर पोस्ट ग्रेजुएशन क्राइटेरिया होता है। तो ये जो जनरलिस्ट पोस्ट है, जर्नलिस्ट का मतलब है कोई भी अप्लाई कर सकता है, मतलब किसी ने म्यूजिक में ग्रेजुएशन किया है वो भी कर सकता है, किसी ने फिजिकल एजुकेशन में किया है वो भी कर सकता है, डॉक्टर भी कर सकते हैं, लॉयर भी कर सकते हैं, आर्किटेक्ट भी कर सकते हैं, और ये सारे लोग हुए भी है। मतलब ऐसा आश्चर्य मत मानिए कि इस पोस्ट पे डॉक्टर सेलेक्ट नहीं होते। मैं कम से कम 3 लोगों को जानता हूँ कि जो डॉक्टर होने के बावजूद RBI में जॉब कर रहे हैं, ठीक है। तो कोई चेंज नहीं है। और RBI जो चेंजेस करता है, मेजर चेंजेस वो एवरी 5 इयर्स करता है। 2015 में चेंजेस हुए थे, काफ़ी बड़े चेंजेस, उसके बाद 2021 में हुए थे। तो अभी जो चेंजेस होंगे 2025-26 के आसपास होने वाले हैं, लेकिन ऐसा कहीं लिखा नहीं है कि 5 साल के बाद होता है, ठीक है। तो जो 1% पॉसिबिलिटी एवरी टाइम होती है, लेकिन अगर आपको वो 1% को लेकर टाइम पास करना है तो आप कर सकते हैं। अदरवाइज 99% जो स्टूडेंट है, नॉर्मल स्टूडेंट है, जो एग्जिस्टिंग नोटिफिकेशन है 2022 का जो आया था उसको अगर हम पकड़ के चलेंगे तो उसी टाइप का जो सारी जो सिचुएशन है, कंडीशंस है, वो आगे भी रहने वाली है। तो एट प्रेजेंट अभी किस तरीके से ये नोटिफिकेशन आया था हम देखते हैं, यानी कि अभी जो नोटिफिकेशन का प्रोसेस चालू है 2022 का, अभी इंटरव्यू चालू है, अक्टूबर के फर्स्ट वीक में वो ख़त्म हो जाएंगे। तो यहाँ पर देखिए लास्ट ईयर जो फेज़ वन हुआ था मई में हुआ था, तो इस बार भी 2023 का जो होने वाला है वो होगा अप्रैल में, ठीक है, वो अप्रैल 2023 में होगा और जो मेंस है वो मई 2023 में होगा, ठीक है। तो अगर आप देखेंगे पिछले दो साल से जो एज का क्राइटेरिया है वो फर्स्ट जनवरी को पकड़ के आ रहा है, यानी कि कट ऑफ डेट है वो फर्स्ट जनवरी है। मतलब 2022 में नोटिफिकेशन जो आया था उसका भी एक जनवरी है, जो 2021 में आया था उसका भी उन्होंने एक जनवरी ही कट ऑफ डेट रखा था, ठीक है। तो मुझे लगता है आ, 2023 का भी जो होने वाला है इसी डेट के आसपास होगा, मैंने जो डेट बता दी है। और जो एज का जो कट ऑफ डेट है वो फर्स्ट जनवरी रहने का चांसेस मुझे लग रहा है, ठीक है। गारंटी नहीं है क्योंकि ऐसा उन्होंने कहीं पे लिखा नहीं है, लेकिन अगर आप दो पिछले नोटिफिकेशन देखेंगे 2021 के और 22 के, उस हिसाब से हम एक अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस बार भी फर्स्ट जनवरी 2023 ये कट ऑफ डेट हो सकता है। उसी को आप मिनिमम 21 साल होना चाहिए, मैक्सिमम 30 इयर्स होना चाहिए। कौन कौन से स्टूडेंट को एज रिलैक्सेशन मिलता है वो हम आगे यहाँ पर देखेंगे। तो अभी 2022 का जो नोटिफिकेशन था उसके हिसाब से जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वैसा ही एजुकेशन क्वालिफिकेशन रहने के चांसेस है। क्या चाहिए आपको? बस आपको ग्रेजुएशन में 60% चाहिए, ठीक है। ग्रेजुएशन में 60% एग्रीगेट मार्क चाहिए, ठीक है, 60% एग्रीगेट। एग्रीगेट का मतलब है जितने आपके सेमेस्टर्स है या ईयर्स है उसके मार्क्स, ठीक है। और अगर ये नहीं है और होता है इसको और, यानी कि ये नहीं तो फिर 55 मार्क्स चाहिए आपको पोस्ट ग्रेजुएशन में, ठीक है। ये भी चलेगा या फिर ये भी चलेगा, यहाँ पे भी एग्रीगेट चाहिए। और इग्नू सारे सारे एलिजिबल है, मतलब आप उसका टेंशन मत लीजिए। Indira Gandhi national open university है, IGNOU Indira Gandhi national open university, या महाराष्ट्र में Y C M O U है, Yashwantrao Chavan Maharashtra open university. ऐसे कोई भी यूनिवर्सिटी है इंडिया में जो यू जी सी रिकॉग्नाइज्ड है उसकी डिग्री जो है वो चलेगी, ठीक है। तो आपको वहाँ पे बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है। टेंथ स्टैंडर्ड का कोई क्राइटेरिया नहीं है, ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का कोई क्राइटेरिया नहीं, क्योंकि ये मैं इसलिए बता रहा हूँ ना क्योंकि एवरीडे मुझे कुछ ना कुछ यहाँ पर मतलब क्वेरी आती है। बहुत सिंपल है, नोटिफिकेशन जाके देख लो, इसी तरीके से रहने वाला। अगर सीए का लास्ट ईयर कुछ सीए का प्रॉब्लम हुआ था तो सीए जो है उसको पीजी कंसिडर किया जाता है, पोस्ट ग्रेजुएशन, और इसके हिसाब से इसमें 55% मार्क्स होने चाहिए सीए को, तो आप एलिजिबल होंगे।
और यहाँ पर ये जो टेबल यहाँ पर दिया है ना, इसमें भी बहुत सारे स्टूडेंट्स को डाउट आता है अननेसेसरी। अगर आपका यूनिवर्सिटी कहता है 4.0 मीन 7%, तो ये माना जाएगा। अगर आपका यूनिवर्सिटी कहता है 3.0 मतलब 80%, ये माना जाएगा, ठीक है। यूनिवर्सिटी जो कहता है वो माना जाएगा। अगर नहीं है, अगर कहीं पे भी सीजीपीए का और परसेंटेज का क्राइटेरिया नहीं दिया है, तब ही ये क्राइटेरिया फॉलो करना है। 6.75 मीन 60%, ये याद रखो। इतनी बार बताने के बाद भी लोग वही करते हैं, ठीक है। आपका कॉलेज या यूनिवर्सिटी जो भी कहेगा वो माना जाएगा, अगर कोई नहीं कहता है तो ये है, ठीक है। ये क्लियर हो गया आपको। अगर किसी का मान लीजिए C G P A out of six है, आउट ऑफ 6 अगर आपको 3 मिलता है तो आउट ऑफ 10 कितना मिलेगा, 5। तो इस हिसाब से उसको कन्वर्ट करना है, इसमें क्या है, ठीक है। अगर ये कैलकुलेट करने में कुछ लोगों को प्रॉब्लम आता है, वो बोलते हैं सर हमारा आउट ऑफ 10 नहीं है, हमारा आउट ऑफ 6 है, कहीं पे आउट ऑफ 4 है, तो उसको आपको कन्वर्ट करते आना चाहिए। अभी देखते हैं अटेम्प्ट। अटेम्प्ट है आपको जनरल कैटेगरी एंड EWS के लिए 6 अटेम्प्ट है। 6 अटेम्प्ट बहुत होते हैं, मैंने हार्डली कोई देखा है कि ये 6 अटेम्प्ट का यूज करता है। उसके बाद S C, S T, O B C यहाँ पर कोई अटेम्प्ट नहीं, यानी कि आपका जितना एज लिमिट है तब तक आप दे सकते हैं, लेकिन जितना जनरली कोई देता नहीं, 6-6 बार कौन यहाँ पे एग्जाम देगा, हार्डली कुछ एग्जाम्पल ऐसे मिलते हैं, ठीक है। And for RBI Grade B general bank encourages candidates with no prior experience to apply, ठीक है। इसमें भी ना लोग कुछ भी कुछ भी निकालते हैं मीनिंग। अब ये RBI को सिर्फ फ्रेशर लोग चाहिए क्योंकि वहां पर उन्होंने लिखा है, ऐसा बिल्कुल नहीं लिखा है यहाँ पर। इन्होंने ऐसा लिखा है, पहले क्या होता था, कुछ बच्चों को लगता था कि जिनको बैंकिंग का एक्सपीरियंस है ऐसे लोगों को ही RBI सेलेक्ट करता है, तो उनको एनकरेज करने के लिए लिखा है, ठीक है। इसका अदर कोई मीनिंग नहीं है और ऐसा किसी को कोई प्रेफरेंस बेफरेंस बिल्कुल नहीं है। आपको फेज़ 1 क्लियर करना है, फेज़ 2 में मार्क्स लाने हैं, इंट्रो में आपको क्वेश्चन के आंसर देना है, तभी आपका सिलेक्शन होगा। ये बस कुछ लोगों के लिए एनकरेज करके लिए है, क्योंकि पहले ऐसे लोगों को लगता था बैंकर्स को ही लेते हैं, ऐसा नहीं है, ऐसा उनको कहना, इसलिए ये लाइन यहाँ पर लिखा है। अभी एज लिमिट है, आपको पता है एज लिमिट कितना है, 30, ठीक है, मैक्सिमम 30 है। ओबीसी को रहेगा 33, एससी एसटी को रहेगा 35, और बाकी क्या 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 है यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है। उसके बाद अगर कोई बैंक में काम करता है, ठीक है, तो उसका एक्सपीरियंस प्रोबेशन छोड़ के, ठीक है, प्रोबेशन छोड़ के जितने साल का होगा, उतना एज रिलैक्सेशन मिलेगा, ठीक है। यानी कि अगर आपको 36 मंथ्स का एक्सपीरियंस है, इसमें प्रोबेशन के 24 महीने चले गए तो आपको ये 12 महीने यानी कि एक साल है, यानी कि एक साल का आपका एज रिलैक्सेशन मिलेगा। मैक्सिमम एज रिलैक्सेशन तीन साल का मिलता है, ठीक है। और ये सिर्फ जनरल कैंडिडेट ईडब्ल्यूएस को मिलता है, क्योंकि ओबीसी को, S C S T, physical handicap को ऑलरेडी एज रिलैक्सेशन है, इसलिए डबल एज रिलैक्सेशन नहीं मिलेगा। यानी कि ओबीसी का तीन और ये बैंकिंग का तीन, ऐसे छः नहीं मिलेगा, कोई तो भी एक ही एज रिलैक्सेशन मिलेगा। और जिनका एमफिल हुआ है उनको दो साल का, जिनका पीएचडी हुआ है उनको चार साल का। ये भी क्यूमुलेटिव नहीं है, ठीक है। अगर कोई ओबीसी कैंडिडेट है तो उसको ऑलरेडी थर्टी थ्री का मिलता है, अगर उस, उसने पीएचडी किया है तो फिर उसको थर्टी फोर ईयर्स का मिलेगा, ठीक है। कोई भी एज रिलैक्सेशन क्यूमुलेटिव नहीं है, यानी कि दो एज रिलैक्सेशन नहीं मिलेंगे, ये आपको याद रखिए। क्यूमुलेटिव बोल रहा हूँ मैं, क्यूमुलेटिव यानी कि मान लीजिए कोई ओबीसी है जिसका पीएचडी किया तो उसको फोर प्लस थ्री ऐसा नहीं मिलेगा, मैक्सिमम थर्टी फोर तक वो अप्लाई कर सकता है। और ये जो जो कौन कौन से इंस्टीट्यूशन ये सारे यहाँ पर उन्होंने दिया हुआ है। और ये एक बात है कि जो RBI में काम करता है उसको मैक्सिमम एज लिमिट नहीं है, यानी कि अगर कोई असिस्टेंट है RBI में तो वो at the age of thirty five, forty, forty five, fifty भी RBI का एज एग्जाम दे सकता है। बस अटेम्प्ट का जो लिमिट है जैसे ऑलरेडी है आपके कैटेगरी को उस तरीके से वो रहेगा। ये बहुत छोटी छोटी चीज़ें हैं, लोगों को पता नहीं रहती है, इसलिए बताना ज़रूरी है। अभी क्या करना है, मैंने मैक्सिमम डाउट जो है basic basic related educational qualification है, एज है, एज रिलैक्सेशन है, वो क्या क्या है वो सारा बता दिया है। अभी आपको क्या करना है, ixamBee के वेबसाइट पे जाना है, RBI Grade B के प्रीवियस ईयर के सारे क्वेश्चन अवेलेबल है, 2015, 16, 17, 18, 19, 21 और 22 के दोनों शिफ्ट, ठीक है, इतने पेपर अवेलेबल है। ये जाके पहले सॉल्व कीजिए, इसमें का जीए छोड़ दीजिए, क्यूआरई जो है, क्यूआरई है इतना अच्छे से कीजिए तो आपको पता चलेगा कि किस टाइप के क्वेश्चन, कितने डिफिकल्टी लेवल के क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। तो अभी हमारा एक कोर्स है, यहाँ पर आपको अगर वन ऑन वन गाइडेंस चाहिए, वन ऑन वन का मतलब क्या है, पहले आपका पूरा बैकग्राउंड सुन लिया जाएगा, आप बीए किया है, बीकॉम किया है, बीएससी किया है, इंजीनियर है, डॉक्टर है, जो कुछ भी है, उसके बाद आपके कौन से एरियाज स्ट्रांग है, कौन से एरियाज वीक है, फिर उसको देख के फिर आपको कुछ टास्क दिए जाएंगे, आपको वो टास्क कंप्लीट करना है। अगर उसमें आपने अच्छे मार्क्स लाए तो हम दूसरा टास्क लेंगे, अदरवाइज उसी को रिपीट करेंगे। अदरवाइज होता क्या है, RBI में क्या होता है, बहुत लोगों को समझ में नहीं आता क्या करना है। जैसे क्वांट है, इंग्लिश है, रीजनिंग है, जीए है, ESI, finance, management, ethics, descriptive English, तो ये सारा अगर साथ में लेके बैठेंगे तो कुछ भी नहीं होगा, ठीक है। तो इसलिए इसमें का कुछ कुछ एरिया आपको पहले आइडेंटिफाई करना है, उस पर वर्कआउट करना है, फिर उस पर टेस्ट देना है, आपका अंडरस्टैंडिंग चेक करना है एंड कंटिन्यूसली मेंटरिंग होना चाहिए कि आगे क्या करना है क्या नहीं करना है, ठीक है। इसलिए ये जो वन ऑन वन प्रोग्राम है हमारा फेमस, इसलिए अभी तक दो तीन हज़ार लोगों ने इसका फ़ायदा लिया है। तो अगर आपको, आप इसमें इंटरेस्टेड है तो आप यहाँ पे कॉल करके इसके बारे में एडिशनल इन्फॉर्मेशन ले सकते हो। और अभी इस पर फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट भी चालू है। तो बस ये जो चीज़ है ये मुझे आपको बतानी थी। आ, बहुत बेसिक डाउट है, ये बेसिक डाउट है, लेकिन आते रहते जो नए नए बच्चे ना, हमें हम ऐसा अज्यूम करते हैं। मैंने, मुझे भी लगा, मैंने काफ़ी दिन के बाद ऐसा वीडियो बनाया है। काफ़ी सर सर मेरा ये हुआ है, सर मैंने इग्नू से किया है, वहाँ पे बोला है रेगुलर होना चाहिए, फुल टाइम होना चाहिए। बिल्कुल टेंशन मत लीजिए। इग्नू कब से, मतलब जब से इग्नू, इग्नू का चालू करने का पर्पज़ ही वही है कि इसकी डिग्री सारे एग्जाम्स में वैलिड होती है। और सिर्फ इग्नू का नहीं, इंडिया में जितनी सारी यूनिवर्सिटी है, ओपन यूनिवर्सिटी, सबकी डिग्री है, बस आपको परसेंटेज का क्राइटेरिया होना चाहिए। इतना बताने के बाद भी अगर आपको इससे रिलेटेड कुछ डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you for watching this video and all the best for your studies and upcoming examinations.